बीम्स यादिगारि का भाव के है बीम्स यादिगारि का भाव के लग विक्ता है इन लोग कभी विजिट करते ही नहीं खाली उनको पता चलता है के रोट नमबर 10, 11, 12, 13 ऐसे हैं पर रूम बन रहे है उनके कोई अधिकारी जो गुमते है जो उनको पहुचाते है रूम बने जाता है जो मलबा है उसके उपर गिरा इस तरीके से करीब तीन चार लोग बताया जा रहे है जिसमें से जो लड़की थी उसके दोनों पैर फ्रेक्चर हो गए है सर पे मार लगी है उसके पैसा कॉन लोग लेते हैं अधिकारी लोग और हम आपको थोड़ी कोई देने वाला है लोग बैट करके जो है कुरसी गरम करने काम कर रहे है जबके सरकार उनको इस चीज की सैलरी देती है कि वो जो है जो एरिया में जो काम हो रहे है जो इलिगल कंस्रक्शन हो रहे है उसके उपर ध्यान दे लेकिन आरोप है कि पैसे लेकर के जो है legal construction का काम करने दिया जाता है आज करीब एक बजे plot number 25 में road number 12 पर एक घर गिर गया है पीछे आप देखिए किस तरीके से जो है ये घर था गिर गया इसको किसी तरीके की notice नहीं दी गई है ऐसे बताया जा रहा है गर काफी पुराना था और इस road पे जो road है गली road है यहां पर घर गिरने के बाद में जो है गर का जो मलबा है वो एक लड़की है जो already mind जो उसका जो दिमाग है वो कमजोर थी दिमागी हालत से यह जो मलबा है उसके उपर गिरा इस तरीके से करीब 3-4 लोग बताया जा रहे है जिसमें से जो लड़की थी उसके दोनों पैर fracture हो गए है सर पे मार लगी है उसके लावा एक महीला थी जिसको सर पे टाका आया हुआ यहां पे बहुत सारे लोग है तो जिस तरीके से मैं हमेशा इलिगल कंश्रक्शन के जब मैं अपडेट दालता हूँ तो आप ही लोगों में से कुछ लोग जह है वो इस चीज़ का कमेंट करते हैं कि जोल करना है हफता नहीं मिल रहा है पैसे नहीं मिल रहे है इस तरीके की लोग कम्प्लेन करते हैं लेकिन अगर आपके घर में से किसी बच्ची की इस तरीके से हलत होके उस मलबे में दब जाए और दबने के बाद में जो इसके दोनों पैर फ्रेक्चर हो जाए तो आप किस तरीके से आप महसूस करेंगे ये जरूर कमेंट करके बताना और दूसरी चीज़ में आप से ही सवाल करना चाहता हूँ कि जिस तरीके से गोवनडी शिवाजिंगर की जो आबादी है उसकी तीन गुना आबादी इस इलिगल कंस्रक्शन की वज़े से बढ़ गई है जहां पर चार लोग एक घर में हुआ करते थे आज उसी घर में सुला लोग रह रहे हैं जिसकी वएसे आज यहां पर ऑक्सियन देखो आमीर भाई मैं आपके चैनल के माध्याब से बताना चाहता हूं मेरे प्लॉड की एक लड़की जो तीमाक से थोड़ी प्रॉब्लम है उसके उपर यह मलबा गिरा है उसका दोनों पैर फैक्शर हुआ है उसके सर पे काफी चोट लगी है और तीन घंटे हो गए ना क देमोलेशन के जाए लेकिन यहां पर ऐसा कुछ भी नहीं हो रहा है बिना अपने मन मरजी के ना कोई बीमसी अदिकारी ने नोटिस दिया ना कुछ हुआ खुदी जो रूम माली का ऐसा बताय जा रहा है खुदी तोड़ रहा है और वो रूम गिर गया आज और जो यहां के देंजर मामला यह तो उनका का में विजिट करना उनका देखना ऐसा जासे आदेकारी पर तो सक्से सक कावई होना चीए मैं आप जाए तो उसके ओपर जो बंद है चलो ठीक है आप अच्छा कीजिए फांडेशन मजबूत कीजिए आप रूम बनाईए देखो आब आजी ज करती है कि जहां पर जो रेसिदेंशल एरियाज है कमर्शिशिल चॉदा फिट से उपर नी होने चाही जो आपको पताय है तो जब अलावभी नहीं तो फिर कैसे आप आर्सीजी का काम करने का लावँड ही नहीं है जमUB करनें देरहे नी आछाए मे लोग घ्म होने देरें ट उसके घर में तीन फैमिली है वो अटरा फीट सोचता तो एक छोटा वाला सोच लेता है लेकिन यहां पर क्या होता है कि और धोके बाजी हो रही है और उसके उपर एक चला जाता है लिए जिसका फाउंडेशन मजबूर नहीं होता है और मेरा मतलब यह कि अधिकारी को विजि लड़की का क्या कितने लोगों को मार लगे इसमें अभी तक तो मेरे प्लॉट की जो मेरी गली जो मेरे मैं सोया सुबह सुबह मुझे कॉल आया कि ऐसा-इसा हो गया तो मैं पहले ही उनको घरवालों को कॉंटेक किया उन्होंने बोला बच्ची को मार लगा अभी तक कोई क्या अभी तक कोई आया ने थी को लेगा बच्ची के वांपर आया था वी अधिकारी कोई नहीं पर आया था पूंसी गरम कर रहे होंगे मुझे लगता है किस चीज की सैलरी लेते है अदिकारी जब नोटिस नहीं देते इंडियल चंस्रुक्शन पे कोई काम नहीं करता है इतने कॉंटेक्टर से यहां पर कौन लोग ने देखा किसके सामने इस सारी चीज़े हुई आप थे क्या हुआ था मतलब आवाज हुई थी क्या चीज़े मतलब एक चुली कैसा है के यहां पे पहले नीचे में महीं करखाना लिया हुआ था भारे पे तो मैं चला रहा था तो म मैं ओनर को बोला कि आपका रूम डेमेज हो चुका है तो आप जितनी जल्दी है कि इसको तोड़वा लो ने तो मैं गाला खाली कर देता हुआ तो मैं 30-31 को यह महीने में इत्ते फाक से मैंने यह गाला छोड़ दिया तो मैंने मतलब बच गए ना हाँ वही बताई जान करके बडन निकाल देता हूँ तो यहां पर वह आदमी लोग कारीकर लोग काम कर रहते तो वह सोच रहते कि यह करेंगे तो दिवाल गिराने वाले थे लेकिन कैसा है कि अचानक में दिवाल जो है वह स्लैप का जो पीलर का मजबूती रहती निकल गई तो दिवाल खुद ब उता तो बना नहीं रहा कि सब कितने लोग पर इन चरही को चोट लगा है cadre जिसका रूम बन रहा है खुदका लमाद यहां पर कि यहाद्सा से रहा है इस रॉभब कुरिoby दूजय के है जो भी वह से जोड़ी उस्वेशन का उसका हुऊ ह're घ्युक्त पहुए लग्राय। विदिनार दो से तीन मिनट में मेरी खुद की एक्टिवा थी यहां पर मेरी खुद की एक्टिवा पुरा दब गया लेकिन चलो अभी मैं जान देखू की माल देखू वह वाली बाते लोगों का हिफाज़त रहना जादा इंपोर्टन्ट है तो क्योंकि हमारी चाली की एक अंडी है उनका सर फ्रेक्चर हो गया बच्चे को लागा उनके खुद के दमाद को वन साइडर चिला है तो उसका खुद का दमाद करवा रहा था हां लेकिन यह दिवाल गिर नहीं थी दोनों साइट से गिर कर गे वह इसाब से बनना था कि दो सब चीजे समझ रही है तो आप यह नहीं कर सकते हैं जो इतने बटे-बटे डिगरी लेकि जो इस खड़ी कर रहे हैं वो कई सालों साल इंजिनिरिंग करते हैं पड़ते हैं उसके बात कर सक्षिन करते हैं ऐसे होता है ना अच्छा मुझे एक बात बताब आप कपसे रहते ह पहले एक घर हुआ करता था ग्राउंड फ्लोर एक कोट माला हुआ करता था चार लोग रहते घर में अब वही घर को चार माले का पांच माले का बनाते हैं 16 16 और 20 लोग रहते एक घर में तो जो गोवंडी की आबादी थी वह आज पांच गुनाचार गुना बढ़ गई है यहर्ना बलगा है यहां आजना वड़ गई लगता है यह जैसे चल रहा है वैसे चलना चाहिए आप दिखो जैसा है जैसा इंकंटरिक्शन बन होना चाहिए लेकिन फिर भी उनकार कोई आवाज ने उठा कि लाइन में तीन माले का चल रहा है आपको 14 माला इंक्रीज कर रहा है तो जहां तक मुझे नौलेज है पचीस-पचास जार रुपया खर्चा कीजिए आग बंद करके काम होता है और पैसा को लोग लेते हैं अधिकारी लोग और हम आपको धूरी कोई देने वाला है आपको लाइन से चल रहा है यहां पर 10 गाले है आपका रूम तूटना है देख रहेंगी सब 3 माला बना हुआ है तो आपको भी होना चाहिए कि निक 3 माले पे मजबूत है चल रहा है अप उन भी उतने पर रहें लेकिन क्या आप सोची रहें जब मैं 15L,000 रुपया खर्च कर रहा ह दो लाग रुपया खर्च करके एक गाला बना दूँगा तो मेरा पांचाजार रुपया, चाराजार रुपया भारा इंक्रीज हो जाएगी आपने तो सुच लिए, तेकि उसका बड़न का गया, फीले रखती, दिवाल लगता है, बहुत सारा चीज है तो वो चीज एक बढ़ा देता, अब एक माला उपर बढ़ाएगा, तो क्या पुलीस की रॉंड अप चलते रहती है तो यहाँ पर कैसा है गया, अब उन किसी एक को ब्लेम नी करेंगा, इसमें सब की मस्ती है रूम ओनर है, उसको पाँच जार रुपया भारत जार दिख रहा है जो कॉंटेक्टर है, उसको लगता है दो तीन लाग का काम आ गया, बढ़ गया तो मेरे को 25-30,000 रुपया बेनिफिट एक सा बढ़ गया 25-30,000 रुपया का इतने बड़े का का, 25-30,000 नी है जो गाला तीन माले तक तो उसने जो दे रहा है, वो तो अलग पाट है एक माला वो बढ़ाया, तीन लाग रुपया का काम बढ़ गया तीन लाग में से, पूरा तो तीन लाग कॉंटेक्टर को बचे गा नी, माली नी है क्या मतलब, BMC अधिकार का क्या भाव चल रहा है 15 से ले के 20 लाग तक में अभी बन रहा जा तक मैंने अभी 2-3 गाला BMC अधिकारी का भाव क्या है BMC अधिकारी का कोई बढ़ जो जितने में टूड गया 25 वाले भी है, 1 लाग वाले भी है, 2 लाग वाले है डिपेंड करता है, रोड का गाला है, चाली का गाला है, बीच का गाला है यह हिसाब से डिपेंड गया मतलब, सैलरी छोड के जो एना अधिकारी जो है पेपर दीगिया हाथ लागा राज कोई भी कॉंटेक्टर एक दम सही बात बोले यहां पे से चार आदमी साइध हमाप भी खड़े हो जाएगे लिए कुछ भी नहीं कुछ भी नहीं कुछ भी नहीं तजुरुबा बोलते ना जिसको तजुरुबा बास पर यह क्या चीज का त इसलिए साथ घाट का नतीजा है सामने आपके सामने पढ़ा हुआ साथ घाट का माल पढ़ा हुआ है तो साथ घाट और जो बिकाओ बीमसी है आपको जैसे के बताया गया कि बता रहे हैं के करीब 25,000 रुपे में बिक जाते हैं बीमसी अधिकारी कुछ अधिकारी 50,000 रुपे में बिख जाते हैं एमिस्ट वार्ड की बात कर रहा हूं जाकि असिस्टन वार्ड कमिशनर अलका ससाने हैं तो ये बहुत शर्म की बात है मेरे लिए कि जिस तरीके से एक BMC अधिकारी पे जिसके एक वैलिव होती है एक सरकारी अधिकारी है इसके ओपर लोग जो है थी दोनों पैर तूट गया जो फैमिली है वो भी बहुत गरीब है कहां से वो इलाज के लिए पैसे लाएंगे अब बताईए मैं बताता हूं कि यह हाथसा तो यहाँ पे हो गया इसके बाजू में एक और एक इलिगल कंस्ट्रिक्शन चल रहा है वो आप पीछे देखिए फ़र सा आगया के दिखाना में को प्लीस एक और इलिगल कंस्ट्रिक्शन वहाँ पे चल रहा है क्या यह बीमसी अधिकारी राउंड करते है क्या क्या यह लोग अपने बराबर राउंड करते है क्या क्या एरिया में इलिगल कंस्ट्रिक्शन को ध्यान रखते है क्या लोगों को मार लगा है उनकी जान की जो जिम्मेदारी है वो इन लोगों की बनती थी उनकी ही निगलिजिंस की वज़े से घर गिर गया और ये घर गिरने के बद बच्ची है जो बिस्तर पे आ गई है फारुक जी मैं आप से बात करूँगा थोड़ दो मिनिट क्या मांग करे आपके यहां से आया था कि अबू आसी माजमी यहां के जो एक्स कॉर्पोरेटर रहे चुकी है वो जन अधिकारी मतलब अभी जो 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 भी हांके जो अधिकारी होते है उसके अलावा जो लोग होते वो देखने काम करते है फिलाल अभी तक तो कोई नहीं आया या फिर हागम दोड़ी पे ता सताब जी कॉंटेक किया घर वाले को कॉंटेक किया घर वाली की जो ममी ती जिसकी बच्ची थी उसने मुसे कॉंटेक की उनसे मैं बात किया उनका इलाज कैसा चल रहा है वो अभी मैं वहापस से सताब जी जा रहा हूँ यहां से उनकी फैमिली के आपको चुन कर दिया और आप पे भरोसा करते ये वीडियो को मैं यहीं समाप्त करता हूँ कमेंट करके लोग आप जितने लोगे ये ब्रस्ट अधिकारियों पे F.I.R. की मांग करें और जो घर उनर था जिसने ये निगलेजन्स किया है उसमें भी मामना दर्श किया जाए मैं आमिर नुकर लाइब गोवंटी शिवाजी का रोड नमबर बार